एक जगह एक बुढ़िया माँ थी। बुढ़िया माँ को एक नहला रही थी, एक माँ, एक बहन अपने बुढ़िया माँ को नहला रही थी। उधर से संत गुजरते हैं, देखते हैं बड़े स्नेह से, बड़े प्यार से, बड़े विनम्रता के साथ अपनी एक बुढ़िया माँ को नहला रही थी। इतना में संत जी पूछते हैं, संत जी पूछते हैं एक बहन से, बहन क्या ये तुम्हारी माँ है? बहन क्या ये तुम्हारी माँ है जिसको तुम इतना प्यार से नहला रही हो, इतने स्नेह से नहला रही हो? बहन कहती है, संत जी ये मेरी माँ नहीं है। माँ नहीं है तो कौन है? मेरे माँ से बढ़ कर के है। संत जी को बड़ा आश्चर्य लगा, माँ से बढ़कर के और क्या हो सकता है? इतने में संत जी पूछते हैं, आखिर माँ से बढ़कर के है कौन? माँ से बढ़कर के कौन है? वो बहन कहती है, संत जी ये वो माँ है जिसके कोख से, शब्दों को देखिएगा आप, ये वो माँ है जिसके कोख से मेरा सुहाग पला है, जिसके बदौलत आज मैं इस घर में टिका हूँ। बोल सकती थी मेरी सासू माँ है, लेकिन उनके शब्दों में कितना मिठास है, उनके शब्दों में कितना जादू है, उनके शब्दों में कितना दर्द भरा है, उनके शब्दों में कितना प्रेम है, कितना प्रेम। वो कहती है, संत जी ये वो माँ है जिसके जिसके कोख में मेरे सुहाग पला है, उसके कोख में उसके सुहाग पला है, मतलब अपने पति का माँ है। क्या इतना प्रेम है? इतना प्रेम हो जाए तो घर का माहौल बदल जाएगा। सत्संग इसे ही कहते हैं। यदि आज मैंने कुछ देर निवेदन करने का प्रयास का किया, अगर समय रहा तो कल मैं जीवन निर्वाण के बारे में बताऊंगा। जीवन क्या है, जीवन किसे कहते हैं, जन्म और मृत्यु के बीच को जीवन कहते हैं, और कैसा होता है जीवन का सीढ़ी स्टेप कैसा होता है, और हम कैसे जीते हैं और हम किधर जा रहे हैं, इसके बारे में यदि समय रहा तो कल इसके बारे में चर्चा करेंगे। बस इतनी ही कहकर अपने वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव
सदगुरुदेव की जय।